दोस्तों अगर हम बात करें साल दोवार 19 और साल दोवार 20 में सबसे व्यादा बिकने वाले गाड़ियों की तो आपके दिमाग में कौन से कार सबसे पहले आएगी अगरा वैन्यू, विटारा वरिवा, अल्टो या फिर स्विफ्ट के बारे में पोच रहे हैं तो आप गलत हैं इस टाइम करेंट इंडियन और्डर मार्केट में सबसे व्यादा बिकने वाली कार मारूती की बलैनों है मार्केट की बलैनों की हर महिने करीब-करीब 18 से 20,000, कई बार तो 25 बार यूनेट तक अराम से सेल हो जाती है और आपको जानकर हैरानी होगी कि इस कार को इंडिया में लाँच हुए करीब-करीब 5 साल से ज्यादा समय हो चुका है इस वीडियो में हम मार्केट की बलैनों के बारे में ही बात करेंगे और यह जानेगे कि बलैनों इंडिया में इतनी ज़्यदा सक्सेफुल कार क्यूं है और इसमें ऐसा कह मिलता है कि आम आदमी बलैनों को ही सबसे पहले खरिदने के लिए फ्रेफर करता है तो सबसे पहले इस कार के सेग्मेंट की बात करते हैं बलानों इंडिया में हैचबे कार सेग्मेंट को बिलोंग करती है और इसी सेग्मेंट में इंडिया में सबसे व्यादा गारियां खरीदी जाती हैं क्योंकि hatchback car segment में मिलने वाले गाड़ियां इडिया में करीब करीब 3 से 8 लाग रुपे के budget में इडिया में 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 मिलती है और इंडिया में आम आदमी budget में आने के वज़े से एक hatchback car सबसे व्यदा प्रेफर करता है और इसी के साथ दोस्तों बलैनो में आपको अच्छा खासा size और dimension भी मिल जाता है बलैनो के length करीब करीब 3995 mm है और इस car के चोड़ाई 1745 mm की है और इतने size और dimension में इस car के interior में आपको अच्छा खासा comfort मिल जाता है और car के अंदर 5 लोगों के बैटने के लिए अच्छा खासा comfortable space मिल जाता है car में दूफरा plus point इस car के features का है बलैनो में आपको value for money features का package मिल जाता है car में आपको ऐसे features भी नहीं मिलते जिनकी बज़े से car के कीमत ज्यादा बढ़ जाए और मतलब कि काम काम के features आपको बलैनो में मिलते है features के मामले में तो इस segment की premium hatchback cars के segment में i20 जैसी car ज्यादा बैट रहे हैं लेकिन उनमें आपको ज्यादा features मिलते है जिसके वज़े से गारी की कीमत भी ज्यादा चली जाती है लेकिन बलैनो के case में आपको value for money और कम feature ही मिलते हैं लेकिन useful feature मिलते हैं बलैनो के features के बात करें तो मारूति बलैनो में company कई सारे features offer करती है जैसे की car में आपको key left entry, push button start and stop, reverse parking sensors with camera automatic headlamp, sharing mounted audio control, automatic climate control car में 7 inches के touch screen time system मिलती है जिसमें आप कई सारे features जैसे की Android Auto, Apple CarPlay और कुछ अलग connected car technology की features को assist कर सकते हैं और इसी के साथ car के exterior में आपको LED projector headlamp जैसे features भी मिल जाती हैं और इन features के बलैनो एक अच्छी कम कीमत में मिलने वाली काम की car बन जाती है बाकि safety features के बात करें तो बलैनो में आपको safety features भी काम के ही मिल जाती हैं बलैनो में safety features के तोर पर company इसमें ABS के साथ EBD, dual front airbags और reverse parking camera और sensor जैसे features ओफर करती हैं बलैनो में कुछ ज़्यादा high-tech features भी नहीं मिलते हैं लेकिन आप इस car को कम feature वाली car भी नहीं बूल सकते हैं इस car को buy करने का decision आपका ही होगा लेकिन मैं इस car के बारे में आपको इस car के plus point और negative point आपसे share कर रहा हूँ अब इस car को खीरने का तीसरा plus point है इस car का engine आप जानते होंगे कि मारूती ने अभी diesel engine बनाना बंद कर दिया है लेकिन आपको बलैनो में petrol engine का option मिलता है car में 1.2 liter का मारूती का case series का petrol engine मिलता है लेकिन ये engine अच्छी खाफी power और torque output देता है और diesel engine से मुकाबला करता है car में आपको manual transmission चाहिए हो तो manual मिल जाएगा और automatic में CVT automatic transmission option इस car में मिल जाता है यहाँ पर दोस्तों इतने छोटे engine के लिए बहुत कम लोग diesel engine को फ्रैवर करते है और मारूती में भी इस चीज़ को जान लिया है और diesel engine को बंद कर लिया है लेकिन petrol engine के option में ही आपको बलैनो एक काफी अच्छी car मिल जाती है बाकी car के engine की maintenance जो है दोस्तों उसकी cost भी काफी ज़्यादा कम है और इस car को buy करने का तीसरा plus point है कि इस car की service network जो है मारूती का दोस्तों all over the India है आप कहीं भी बड़ी असानी से बलैनो की service असानी से करवा सकते है तो कुछ इस वज़ा से भी लोग बलैनो को ख्रीदना पसंद करते है अच्छा efficient engine होने के वज़ा से दोस्तों बलैनो की जो mileage है वो भी काफी अच्छी है Automotive Research Authority of India ने बलैनो के mileage करीब करीब 21 km per litre के आफ़ पास claim की है तो अच्छे mileage की इच्छे रखने वालों के लिए भी बलैनो एक suitable कार है segment की बाकी काफ के मुकाबले बलैनो काफी हच्छा mileage दे देती है बाकी कुछ लोग दोस्तों बलैनो को इस कार की refill value की वज़़ा से भी कृते है मारूती की गाडियों की refill value बाकी कास companies के मुकाबले थोड़ी ब्यादा अच्छी होती है तो इस बज़़े से भी लोग मारूती की गाड़ी लेना पसंद करते हैं और बलैनो को लोग ब्यादा करीद रहे है मारूती की बलैनो की कीमत और विरेंस के बात करें तो बलैनो इंडिया में अभी हाल फलाल चार विरेंस में मिलती है जो हैं सिग्मा, डेल्टा, अलपा और जेटा और इस कार की शुरुआती एक शुरुम कीमत करीब करीब पांच लाग सतर हवा रुपे के आपास से शुरू होकर नौ लाग रुपे के आपास तक जाती है और अपने प्राइस पॉइंड में ही दोस्तों बलैनो एक काफी अच्छे कांपूटिटिटिव प्राइस सेग्मेंट में आपको इंडिया में मिलती है और सेग्मेंट के बागी कार से अच्छे प्राइस में मिलने के बजाए से ही ये कार इंडिया में सबसे ज़्यादा बिक पाती है यासे दोस्तों परसनली आपको बलेनों कैसी लगती है कि मैंट करके बताएं और वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब कर बेल एकन को प्रेस कर लें थैंक्यू बर्मुच